नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Government Education में। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो मध्य प्रदेश सरकार द्वारा group 1 sub group 3 में पेपर यानी एग्ज़ाम जो होता है, भर्तियां होती हैं, उसमें क्या कैसी Qualification मांगी जाती है और इसका जो आने वाले टाइम में जो एग्ज़ाम है, अगर हम बात करें इसका एग्ज़ाम जो होगा कि group 1 sub group 3 का, तो ये फरवरी में है। टेंटेटिव डेट जो इसकी exam date मंथ दी गई है दरअसल, तो इसका जो है फरवरी माह में जो है इसका एग्ज़ाम कराया जाएगा। तो देखते हैं इसमें क्या कैसी वैकेंसी निकलती हैं और क्या कैसे जो है वो एजुकेशन Qualification मांगी जाती हैं। तो ये 2017 में एग्ज़ाम हुआ था और उसी के आधार पर जो है वो Qualification यहाँ पर आगे आपको देखने को मिलेगी। सेम टू सेम वही प्रोसेस होगी, वही syllabus होगा, वही एग्ज़ाम पैटर्न होगा। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इसमें जो ये देखिए यहाँ पर ये जो है आ, समूह 1 उपसमूह 3 के अंतर्गत खंड विस्तार अधिकारी, सांख्यिकी अधिकारी, प्रबंधक, सामाजिक कार्यकर्ता व अन्य समकक्ष पदों पर जो है वो भर्ती निकाली जाती है। अगर वहीं हम देखा जाए तो अभी जो 2021 का जो कैलेंडर जारी हुआ है और इसका 2022 में जो एग्ज़ाम होना है उसमें जो है वो अलग थोड़ी चीज़ें दी गई हैं। जैसे कि हम बात करें कि समूह 1 उपसमूह 3 house keeping, psychiatric social worker हो गए और कार्य कार्यक्रम प्रबंधक, बाल संरक्षण, जिला प्रबंधक, कौशल उन्नयन और रोजगार एवं अन्य पदों पर भर्ती वहां पर कही गई है। तो Qualification ऑलमोस्ट यहाँ पर सेम ही रहती है। देखते हैं, देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पर syllabus की। इसमें syllabus और एग्ज़ाम क्या रहेगा। देखिए पहला और दो पेपर जो होना है इसमें, मतलब सौ सौ नंबर के दो सौ नंबर का पेपर होना है। पहले पेपर में जो दी होगी सामान्य विज्ञान, सामान्य हिंदी, सामान्य अंग्रेजी और सामान्य गणित, ठीक है। वही बात की जाए तो अगला जो पेपर होगा उसमें जो है वो सामान्य ज्ञान एवं अभिरुचि, कंप्यूटर ज्ञान होना चाहिए आपके पास, और तार्किक ज्ञान और सामान्य प्रबंधन जो कि जनरल मैनेजमेंट होता है। जो ऑलमोस्ट आप देखोगे ये जो लेबर इंस्ट्रक्टर का syllabus होता है उसी हिसाब से जो है यहाँ पर ये दिया गया है। अब हम बात करेंगे यहाँ पर आयु सीमा की। अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए आयु सीमा जो है वो अधिकतम जो है वो 45 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। बाकी जो यहाँ पर जो जनरल कैटेगरी के हो गए और जो अदर कैटेगरी के जिनको छूट दी जाती है तो उनके बारे में हम यहाँ पर देख लेते हैं कि क्या कैसा जो है वो यहाँ पर छूट दी जाएगी। तो आगे चलते हैं। <clears throat> तो आप देखिए यहाँ पर ये तो हैं उनके पद दिए गए हैं दरअसल कि कौन-कौन से विभाग में कौन-कौन से पद जो है निकाले जाते हैं। तो पहले जो निकले गए थे करीबन आप देखोगे यहाँ पर 192 जो है वो पद निकाले गए थे इसमें और अलग-अलग विभाग में। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इसमें जो पोस्ट वन कोड वन जीरो के लिए यहाँ पर जो मांगी गई है डिग्री दरअसल जो है वो समाज शास्त्र में द्वितीय श्रेणी में आपके पास जो है वो Qualification होना चाहिए, डिग्री होना चाहिए। और आप देख सकते हो यहाँ पर salary जो है अट्ठाईस सौ ग्रेड पे है, तो सही है। तो इसके बाद निकाले जाएंगे। समाजशास्त्र में आपके पास डिग्री होना चाहिए। और आगे देखा जाए तो ये इसमें जो है वो आप देखोगे कि आर्थिक और सांख्यिकी संचालय के विभाग में जो है भर्ती निकली है और इसमें जो है मांगा गया है कि किसी मान्यता प्रसा प्राप्त विश्वविद्यालय से गणित या भौतिकी शास्त्र या कंप्यूटर विज्ञान, सांख्यिकी और सक्रिय अनुसंधान या कंप्यूटर एप्लीकेशन में कम से कम जो है वो द्वितीय श्रेणी में आपके पास जो है वो डिग्री होना चाहिए। और जिन लोगों ने बीटेक की हुई है या बी की हुई है जिसमें कंप्यूटर विज्ञान यानी कंप्यूटर साइंस से की हो या इलेक्ट्रॉनिक्स से की हो तो वो भी इस परीक्षा को भर सकते हैं। इसकी salary आप देखोगे यहाँ पर चौंतीस सौ आठ सौ है, छत्तीस सौ ग्रेड पे है, जो एसआई की salary होती है उसी की है, तो काफ़ी अच्छी है। तो इसमें पद निकाले जाते हैं। आगे हम बात करें तो ये वेयर हाउस और लॉजिस्टिक ऑपरेशन के विभाग में जो है भर्ती निकाली जाती हैं और इसमें आपके पास जो है वो एमबीए की डिग्री होना चाहिए। इसमें न्यूनतम साठ परसेंट जो है वो आपके पास एमबीए मार्केट एवं बिजनेस मैनेजमेंट और एग्रीकल्चर में जो है वो आपके पास Qualification होना चाहिए। और इसमें कहा गया है कि एक वर्षीय कंप्यूटर डिप्लोमा आपके लिए यहाँ पर ज़रूरत होगी। सेम टू सेम salary जो है वो आपके पास यही होगी। आगे हम बात करें <clears throat> तो सहायक सांख्यिकी अधिकारी की हम बात करें तो इसमें जो है वो अर्थशास्त्र, सांख्यिकी, वाणिज्य यानी कॉमर्शियल और गणित विषयों में किसी एक विषय में न्यूनतम द्वितीय वर्ष श्रेणी में जो है वो आपके पास डिग्री होना चाहिए। ओके, salary आपके पास अच्छी खासी है इसमें भी, तो आप देख सकते हो। इस हिसाब से आपको तैयारी करनी है कि आपके पास क्या कैसी Qualification है और उसी एग्ज़ाम पर बहुत से जो है वो एग्ज़ाम निकाले जाते हैं लेकिन Qualification नहीं पता होता है लोगों को कि इसमें क्या मांगी गई है, तो बहुत से लोग भर नहीं पाते हैं। तो आपके लिए यहाँ पर जो है वो अब आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब हम बात कर लेते हैं इसमें देखिए सीधी भर्ती विकलांग सहायक सांख्यिकी अधिकारी की यहाँ पर देखी गई है। और इसमें देखिए आपके पास जो पिछला है वो तो रहेगा ही, जिसमें देखिए अर्थशास्त्र, सांख्यिकी, वाणिज्य, गणित और समाजशास्त्र में जो है वो आपके पास कम से कम ये द्वितीय श्रेणी में आपके पास डिग्री होना चाहिए। वहीं अगर बात करें तो कंप्यूटर एप्लीकेशन में आपके पास डिग्री होना चाहिए, ठीक है। तो ये है, अथवा आपने P G D C A भी किया हो या समकक्ष उसके साथ की हो तो वो भी यहाँ पर मान्य होगा।
आगे देखा जाएगा तो इसमें देखिए संविदा भर्ती के पदों पर वर्गाकार विवरण दिए हुए हैं यहाँ पर, और इसमें जो है वो <clears throat> कंप्यूटर में हिंदी एवं अंग्रेजी टाइपिंग का ज्ञान होना चाहिए आपके पास, दो वर्ष का अनुभव यहाँ पर मांगा गया है, और आपके पास एमसीए या एमएससी कंप्यूटर साइंस में अथवा उसके समकक्ष जो है वो आपके पास डिग्री भी चलेगी, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर कंप्यूटर साइंस में डिग्री की हुई है तो वो भी यहाँ पर मान्य होगी। आगे देखा जाएगा तो ये संविदा भर्ती पर है, ध्यान रखना है आपको। देखिए यहाँ पर संविदा भर्ती दी हुई है और इसमें जो है वो वही सेम टू सेम वही चीज़ें मांगी गई हैं। यहाँ पर कंप्यूटर में डिप्लोमा और एक साथ का आपके पास कंप्यूटर डिप्लोमा होना चाहिए। वहीं हम बात करें समाजशास्त्र और समाज कार्य और समकक्ष विषयों में जो है आपके पास डिग्री और दो वर्ष का बाल संरक्षण के क्षेत्र में आपके पास अनुभव होना चाहिए। आगे देखा जाएगा तो इसमें देखिए क्या मांगा गया है, यह जो है वो इसमें वही कंप्यूटर साइंस किया हो आपने, एमएससी बीएससी किया हो और हिंदी अंग्रेजी टाइपिंग का ज्ञान होना चाहिए। देखिए ज्ञान होना चाहिए आपके पास, आपके पास कोई इसमें सर्टिफिकेट नहीं मांगा गया, अगर आपको ज्ञान है तो भी आप भर पाओगे इसको। और आगे देखा जाए तो इसमें देखिए एक वर्ष का अनुभव भी कहा गया है। शासकीय कार्यालय में अगर आपने काम किया है तो एक वर्ष का अनुभव होना चाहिए। इसमें भी वही सब चीज़ें हैं। मीडिया एवं पब्लिसिटी में डिप्लोमा मांगा गया है क्योंकि यह जो है वो आई ई सी और प्रचार प्रसार के लिए जो है ये भर्ती है। और इसमें मीडिया एवं पब्लिसिटी के डिप्लोमा मांगा गया है, डिग्री मांगी गई है किसी भी विश्वविद्यालय से आपने की हो, कोई भी डिग्री हो, और हिंदी अंग्रेजी टाइपिंग का ज्ञान होना चाहिए। आगे हम देखा जाए तो इसमें जो है वो आप देखोगे कि लेखा अधिकारी की अगर हम बात करें तो इसमें जो है वो आपके पास वाणिज्य विषय में डिग्री होना चाहिए और, और इसमें कुछ नहीं मांगा गया है, यही मांगा गया है, ठीक है। अब देखते हैं इसमें संरक्षण अधिकारी संस्थान देखभाल के लिए जो है वो इसमें भी समाजशास्त्र, समाज कार्य और मनोवैज्ञानिक विषय में जो है आपके पास डिग्री होना चाहिए। ओके, बस इसमें जो है वो एक एक चीज़ ही मांगी गई है आपके पास। और आगे देखा जाए तो यह जो है वो संरक्षण अधिकारी गैर संस्थानिक देखभाल के लिए हम बात करें तो इसमें भी सेम टू सेम समाजशास्त्र, समाज कार्य अथवा या मनोवैज्ञानिक विषय में जो है वो आपके पास डिग्री होना चाहिए। इसमें हम बात करेंगे तो इसमें भी वही चीज़ें हैं। इसमें जो है वो परामर्शदाता जो है वो कहा गया है, परामर्शदाता, तो इसमें भी समाजशास्त्र, समाज कार्य और मनोवैज्ञानिक विषय में जो है आपके पास डिग्री होना चाहिए। इसमें देखिए क्या बोला गया है कि उक्त पदों के लिए जनरल ओबीसी बिना वर्ग के निःशक्तजनक आवेदन नहीं कर सकेंगे। तो यहाँ पर जो है वो आप देखोगे यहाँ पर जो है वो ओपन में नहीं है भर्ती, तो इसीलिए आप ध्यान रखना ओबीसी में नहीं दी हुई है और जनरल कैटेगरी में नहीं दी हुई है, बाकी सब में दी हुई है। तो वो आपको वहाँ पर दिख जाएगा जब आपकी भर्ती निकलेंगी तब। और इसमें भी जो है वो सामाजिक कार्यकर्ता में जो है वो समाज शास्त्र, समाज कार्य और मनोविज्ञान विषय में आपके पास इसमें भी डिग्री होना चाहिए।
इसमें भी जो है वो देखिए S C S T O B C की इसमें कोई भर्ती नहीं निकाली है, तो वो डिपेंड करता है 2017 में अभी जो है वो आपके पास देखने को मिल जाएंगी। तो ये थी Qualification आपके पास क्या क्या कैसी भर्ती हैं और आ, क्या Qualification है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आयु की। आयु देखिए यहाँ पर जो पुरुष जनरल कैटेगरी के हैं उनकी 40 वर्ष यहाँ पर निर्धारित की गई है और जो महिलाएं हो गई और जो कैटेगरी है मतलब O B C S T S T, तो उनके लिए यहाँ पर 5 वर्ष बढ़ा गया है, मतलब 45 वर्ष होगी। ओके, तो उम्र काफ़ी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पे देखिए मध्य प्रदेश के स्थायी निवासी आवेदन को प्रोत्साहन स्वरूप दी जाने वाली छूट, तो वो सब जी है 5 वर्ष दिए जाएगी। अब यहाँ पर अब मुझे नहीं लगता कि इसमें और कोई जानकारी है आपके पास। इसमें जो है वो आपके पास पेपर का पता पड़ गया कि क्या-क्या विषय जो है उसमें दिए जाएंगे और क्या-क्या जो है वो पैटर्न रहेगा। दो पेपर रहेंगे और अलग-अलग विषयों पे जो है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे पेपर। ठीक है, फिर भी अगर आपका और कोई डाउट होता है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। ओके, और फीस मीस तो सेम ही रहती है। यहाँ पर आपके जो वो दिए हुए हैं एग्जाम सेंटर, और एक बार आप और देखिए syllabus यहाँ पर ये सब चीज़ें चार विषयों में जो है वो विज्ञान, हिंदी, अंग्रेजी, गणित और सेकंड पेपर में जो है वो सामान्य ज्ञान एवं अभिरुचि, कंप्यूटर ज्ञान, तार्किक योग्यता यानी सामान्य तार्किक ज्ञान और सामान्य प्रबंधन यानी जनरल मैनेजमेंट। ओके, तो ये थी और ये अच्छी मतलब salary एसआई के बराबर जो है इसमें आप देखोगे ऑलमोस्ट ज़्यादातर पदों में जो है वो एसआई के बराबर salary है, तो अच्छी लेवल की जॉब है। और आप अगर इसके लिए क्वालिफाइड हैं, मतलब आपने ये चीज़ें की हुई हैं, तो आप ज़रूर जो है वो इस एग्ज़ाम की तैयारी करें। तो मिलते हैं, अगर आप और कुछ पूछना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।